हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Healthcare में। देखिए दोस्तों, Swelling After Hair Transplant ये बहुत ही कॉमन सी बात है। गाइस मोस्टली लोगों में आफ्टर हेयर ट्रांसप्लांट Swelling आती है। दोस्तों कुछ लोगों में Swelling बिल्कुल नहीं आती और कुछ लोगों में अपनी खुद की गलती से ये Swelling आ जाती है। देखिए दोस्तों, ये आप फ़ोटो देख सकते हो, ये पाँचवें दिन की फ़ोटो है जब मेरे माथे पे थोड़ी Swelling आई थी। और गाइस छठे दिन का रिजल्ट आपने देखा था, उस दिन ये बिल्कुल भी Swelling नहीं थी। गाइस एक रात के अंदर मैंने अपनी Swelling को ख़त्म कर दिया था। वो कैसे, वो इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको चौथे दिन का रिजल्ट भी दिखाने वाला हूँ अपने हेयर ट्रांसप्लांट का। तो गाइस आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमको जानना होगा कि ये Swelling किस तरीके की Swelling होती है। गाइस ये वो वाली Swelling नहीं होती जो आप समझ रहे हो, जैसे कोई चोट वगैरह लग जाती है तो वहाँ पे Swelling आती है। गाइस ये Swelling अलग होती है। ये Swelling कैसी होती है गाइस, जब आपकी हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी होती है तो आपके सिर पर लोकल एनेस्थीसिया दिया जाता है। तो गाइस जब लोकल एनेस्थीसिया चारों तरफ से इकट्ठा होकर यहाँ पे हमारे स्कल पर जम जाता है। तो गाइस जब हम किसी गलत तरीके से सोते हैं या गर्दन को ऐसे करके रखते हैं बहुत देर तक, तो गाइस ये लोकल एनेस्थीसिया उधर की तरफ बह जाता है। और गाइस इस एनेस्थीसिया को हमारे शरीर में एब्जॉर्ब होने में थोड़ा टाइम लगता है, नौ से दस दिन लगते हैं। तो गाइस जब तक आपको ये केयर करनी पड़ती है, तो गाइस आपको, आप इसको वो वाली सूजन मत समझ लेना, ये एक तरीके का लिक्विड होता है जो हमारे स्कल पर जमा रहता है। गाइस वो लिक्विड लोकल एनेस्थीसिया होता है। तो गाइस जब तक इसको शरीर हम एब्जॉर्ब नहीं कर पाता तब तक हमको केयर करनी पड़ती है। जब तक ये हमारे स्कल पर रहता है तो हम कब कैसे भी गलत तरीके से सोते हैं, ऐसे करके ऐसे करके गर्दन सीधी करते हैं यार फ़ोन चलाते हैं ऐसे करके, तो गाइस ये उधर की तरफ बह के आगे की तरफ आ जाता है। और गाइस आपने नोटिस किया होगा, मैंने अपनी इतनी केयर की है आफ्टर हेयर ट्रांसप्लांट कि मैंने जो आपने काफ़ी वीडियो में देखा होगा कि यहाँ पे डॉक्टर लोग पट्टी लगा देते हैं। यहाँ पे गाइस मैंने अपनी पट्टी भी नहीं लगाई थी क्योंकि मेरे को खुद पे इतना भरोसा था कि मैं इतनी केयर कर लूँगा। लेकिन दोस्तों पता नहीं यार <laughs> चौथे दिन पाँचवें दिन क्या हो गया कि गलत तरीके से सो गया। तो गाइस इतनी Swelling नहीं आई, आप देख सकते हो, बिल्कुल नाम मतलब कि मामूली सी Swelling है। और गाइस इसको मैंने ख़त्म कैसे करा, ख़त्म करने के लिए आपको क्या करना है गाइस, यदि आपकी ज़्यादा Swelling है तो आप आइस का यूज़ कर सकते हो और एक रात के लिए मात्र गाइस आपको सीधा सो जाना है। थोड़ा कठिन कार्य है क्योंकि गाइस आपको कच्ची नींद में सोना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप घोड़े बेच के सो गए, वो वाली कहावत सुनी आपने, तो पता नहीं किस तरीके से आप सो जाओ, तो आपको ऐसे बिल्कुल सीधा सोना पड़ेगा, तो सिर को सीधा रखना पड़ेगा। देख लेना गाइस सुबह तक आपकी Swelling गायब हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। और गाइस आप फ़ोटो देख सकते हो चौथे दिन हेयर ट्रांसप्लांट के मेरे गाइस चौथे दिन ऐसी कंडीशन थी मेरी आफ्टर हेयर ट्रांसप्लांट। ये फ़ोटो मेरे गाइस मुंबई से मैं घर आ रहा था उस टाइम की फ़ोटो है, कुछ इस तरीके से फ़ोटो। और गाइस पाँचवें दिन गाइस जैसे चौथे दिन में आया, रात के टाइम मैं सोया उल्टा सीधा, और गाइस पाँचवें दिन ये Swelling मेरे आ गई।
गाइस आप देख सकते हो छठे दिन मैंने इसको ख़त्म कर दिया था बिल्कुल। ठीक है दोस्तों, छठे दिन का रिजल्ट भी आप देख सकते हो। तो गाइज़ अब तक आपको मेरा रिजल्ट कैसा लगा है और मेरी डेंसिटी कैसी लगी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और गाइज़ ऐसी ही मैं अपनी जर्नी शेयर करता रहूँगा यूट्यूब पर, तो आप उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइज़ यदि आप भी अपना हेयर ट्रांसप्लांट कराना चाहते हो तो मैंने अपना खुद का और क्लिनिक का, Fusion Aesthetic Clinic का कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ जा कर के आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।